नमस्कार, again come back to my channel Yoga For Eyes. Hello friends, this is Dr. Gourishankar Goswami, naturopathic eye doctor. Friends, अगर आपको कोई भी स्क्विंट है तो आज मैं ऐसे एक एक्सरसाइज बताने जा रहा हूँ जिसके कारण से अगर आपको अभी लेटेस्ट अभी आपका स्क्विंट हुआ है या दो तीन चार साल से आपका स्क्विंट है तो ये एक्सरसाइज करने से हंड्रेड परसेंट आपका जो स्क्विंट है ये बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। ये भी नेचुरल वे से और आप घर पे रहते हुए ही नॉर्मल एक्सरसाइज करने से आपका आंख पूरा ठीक हो जाएगा। तो स्टार्ट करने से पहले लाइक, COMMENT एंड SHARE कीजिए। अगर नहीं है तो सब्सक्राइब करा दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। अगर आप ज़्यादा टाइम रीडिंग करते हैं या नज़दीक का काम करते हैं, जैसे लैपटॉप, कंप्यूटर या मोबाइल में काम करते हैं, तो ये वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि ये ज़्यादा टाइम नज़दीक का यूज़ करने से काफ़ी प्रॉब्लम्स होता है। जैसे उनमें से एक है स्क्विंट। तो उसमें क्या होता है कि डाइवर्जेंट स्क्विंट जो होता है उसके होने का यही रीजन है, कन्वर्जेंट वाला जो नर्व है वो नर्व क्या होता है धीरे धीरे स्टीप हो जाता है या लेजी हो जाता है। तो ये ज़्यादा टाइम यूज करने से क्या होता है कि लेजी होने के कारण से ये जो आई बॉल को जो इक्वली जो रखना चाहिए वो इक्वली नहीं रख पाते हैं, जिसके कारण से ये जो अंदर वाला जो लेजी हो गया तो लेजी होने से आउटसाइड क्या होता है खींच लेता है, क्योंकि इसे पकड़ के ठीक टाइम से रख नहीं पाते हैं, जिसके कारण से धीरे धीरे आपका आंखों का जो आई बॉल का साइज है वो क्या होता है कि धीरे धीरे जैसे डाइवर्जेंट हो जाता है या बाहर की तरफ से हो जाता है। तो उस टाइम पे आप क्या होता है, जैसे आपको थोड़ा हेडेक होना, नहीं तो आपको जो रीडिंग कर रहे हैं उस पर डबल विजन देखना, नहीं तो फिर क्या होता है कि आपको बहुत ब्लरिंग दिखता है। तो तुरंत आप क्या करते हैं कि जैसे आप डॉक्टर के या ऑप्टिशियन के पास जाते हैं तो चेक कराने के बाद थोड़ा कुछ नंबर आता है या प्लस का कुछ पावर दे देते हैं। कोई भी पावर देने से क्या होता है, आप पावर लगा लेते हैं तो उसमें से आपको क्लियर दिखाई देता है, लेकिन आपका जो अंदर का जो मसल्स जो वीकनेस था, ये वीकनेस तो ठीक नहीं हुआ। तो वो क्या होता है कि और कुछ दिन के बाद फिर वही सेम चीज़ होता है, उसी पावर के साथ सेम चीज़ हो जाता है। फिर जैसे आप सिक्स मंथ हो या वन ईयर के बाद जाके चेक कराते हैं तो उसमें और भी पावर आ जाता है, लेकिन उस टाइम पे क्या होता है कि आपका जो आंखों का जो साइज जो होना चाहिए वो धीरे धीरे और भी डाइवर्जेंट की तरफ से चला जाता है, और या आपको कोई कोई भी बोलते हैं कि आपका आंख स्क्विंट है या भेंगापन है। तो ये जो मैं एक्सरसाइज आपको आज बताने जा रहा हूँ, ये एक्सरसाइज करने से क्या होगा कि आपका जो ये अंदर का जो मसल्स है वो मसल्स का एक्सरसाइज हो जाता है, जिसके कारण से धीरे धीरे हेल्दी या स्ट्रांग हो जाता है। और स्ट्रांग होने के बाद जो वो क्या होता है कि जो आईबॉल को जो ठीक से जो सही तरीके से जो रख नहीं पाते थे, तो वो क्या होगा कि और जो अगर राइट वाला भी खींचेगा तो कुछ नहीं होगा, वो स्टेबल रहेगा। जैसे आपका दो तीन साल साल है या पहले जैसा आपका नॉर्मल आइज था ठीक वैसा ही आपका नॉर्मल ही होते जाएगा। तो उसके लिए मैं ये एक्सरसाइज बताने जा रहा हूँ, इससे ध्यान से आप देखिए।
सबसे पहले आपको क्या करना है, ये एक्सरसाइज के लिए आपको हेड को स्ट्रेट रखना है और एक पेन लेना है। देखिए अगर ऐसे व्हाइट पेन होगा और ऊपर वाला जो टिप है, ये टिप अगर आपका रेड होगा वो सबसे अच्छा होगा। आपका जो आई है, आईज के मिडिल वाला जो नोज है वो नोज के स्ट्रेट में आपको लेना है। जैसे वन टू टू फीट के डिस्टेंस में आपको पेन रखना है। तो टू फीट डिस्टेंस रखने के बाद आपको क्या करना है, ये जो रेड पेन है, जो रेड है, ये रेड को आपको देखते रहना है। फिर ये रेड को देखते हुए धीरे धीरे आपको क्या करना है, पास के तरफ से लाना है। देखिए ये जैसे ही पास आप ला रहे हैं तो पास लाने से क्या होता है, ये पूरा पास में आ गया। तो उसमें क्या होगा, ये पास में आने के बाद ये जो आंखों का दोनों आई बॉल है, वो आई बॉल क्या होता है, मर्ज हो जाएगा और बिल्कुल अंदर के तरफ से या नोज के तरफ से आ जाता है। तो ये आने से आपको क्या करना है, फिर कि आपको काउंट करना है, one to ten times count करना है। जैसे टेन हो जाएगा फिर आंख को बंद करना है या ब्लिंक करना है। तो ये वन टाइम्स हो गया। तो इसमें क्या होता है, इसमें ये है कि आपका आंखों का जो मसल जो मतलब क्या होता है कि आपका लेजी हो गया था, तो लेजी होने से उनका एक्सरसाइज कुछ नहीं हो पाता था। लेकिन ये करने से क्या होता है कि ब्लड सर्कुलेशन और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि आपको डबल आने का यही रीजन है। क्योंकि अगर मैं नज़दीक लाऊंगा एक आंख दिखेगा और एक आंख क्या होगा कि बाहर की तरफ से चला जाता है, तो भी आपको डबल दिखता है, नहीं तो हेडेक होता है। हाँ, ये जैसे मेरा नॉर्मल आइज है, मैं नोज तक ला ले पाता हूँ। अगर आपको स्क्विंट है तो ये आप ध्यान से देखिए, क्योंकि आप नज़दीक तो लाएंगे तो फिर क्या होगा कि आपका डबल हो जाता है। सेम टू टू थ्री फीट आप डिस्टेंस रखिए या टू फीट के डिस्टेंस में ये रखिए। तो ये टिप को देखने के बाद धीरे धीरे नज़दीक की तरफ से लाना है। जैसे आप नज़दीक ला रहे हैं तो आपका दोनों आंख धीरे धीरे मर्ज हो रहा है, नज़दीक की तरफ से आ रहा है। लेकिन आपका स्क्विंट है तो कुछ डिस्टेंस आने के बाद फिर क्या होगा कि ये और भी नज़दीक नहीं आएगा, आपको थोड़ा पेन महसूस होगा। और क्या होगा, दूसरा आपका जो एक आंख है वो आंख साइड हो जाएगा। तो जब ये साइड हो जाता है आपको वहीं पे रखना है। वहीं पे रखते हुए आपको क्या करना है, ये पेन को देखते हुए टेन टाइम्स काउंट करना है, फिर ब्लिंक करना है। टेंशन होने का कोई जरूरत ही नहीं, क्योंकि आपका जो ये स्क्विंट है, ये स्क्विंट के लिए आपका ये नज़दीक तुरंत एक दिन में नहीं होगा। लेकिन ये अगर आप जिस दिन आप स्टार्ट किए, अगर आपको ये जैसे दो तीन सेंटीमीटर के डिस्टेंस में अगर आपका ये पेन आया और नज़दीक नहीं आ पाया तो आप ऐसे टेन टाइम्स आप करते रहिए। फिर नेक्स्ट डे आप जब करेंगे ना तो हंड्रेड परसेंट मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो पेन जो डिस्टेंस था और थोड़ा नज़दीक भी आ जाएगा, लेकिन आपका आंख स्क्विंट जो टेढ़ा होना चाहिए वो नहीं होगा। तो ऐसे करते करते आप दस पंद्रह दिन में क्या होगा, पूरा नज़दीक तक भी आ जाएगा। तो ये जब नज़दीक तक पूरा आ जाएगा तो उस टाइम पे क्या होगा, आपका जो दोनों आंख जो, क्योंकि एक आंख में देख रहे तो एक आंख टेढ़ा जो हो जाता था वो कभी भी नहीं होगा। ये धीरे धीरे आपका जो Squint Eye का प्रॉब्लम था ये बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा। उसमें से क्या होगा, आपको ना ही रीडिंग में कोई दिक्कत होगा, नंबर वन। नंबर टू में आपका कोई डबल विजन आने का कोई चांसेस भी नहीं है। और नंबर थ्री, आपका जो स्क्विंट था वो स्क्विंट भी नॉर्मल हो गया होगा, क्योंकि अगर आपका स्क्विंट नॉर्मल हो जाएगा तो फिर आपका ना ही डबल विजन का प्रॉब्लम रहेगा, ना ही आपको रीडिंग का भी प्रॉब्लम होगा।
तो यही नॉर्मल एक्सरसाइज है। ये एक्सरसाइज आपको कितना टाइम करना है, कौन सा टाइम पे करना है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये एक्सरसाइज आपको सुबह में मिनिमम तो आपको जिस दिन आप स्टार्ट कर रहे हैं फाइव टाइम्स कीजिए, ज़्यादा टाइम मत कीजिए, क्योंकि ज़्यादा टाइम करने से क्या होगा कि आपको बहुत स्ट्रेस हो जाएगा, फिर आपको हेडेक होना स्टार्ट हो जाएगा। कोई कोई सोचते हैं कि अगर मैं ज़्यादा टाइम कर लूँगा तो फिर मेरा बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा, ये बिल्कुल रॉन्ग कंसेप्ट है। आपको क्या करना है, पहले फर्स्ट वीक आपको फाइव फाइव टाइम्स कीजिए, टू टाइम्स करना है, जैसे एक बार मॉर्निंग में भी करना है और एक बार इवनिंग में भी करना है। तो जैसे वन वीक होने के बाद फिर टू वीक या सेकेंड वीक से आपको क्या करना है, आपको ये फाइव टाइम्स काउंट को टेन टाइम को बढ़ाना है। फिर थर्ड वीक को आपको क्या करना है, टेन से फिफ्टीन करना है, और फोर्थ वीक से क्या करना है, आपको टोटली ट्वेंटी टाइम्स आप कर सकते हैं। तो ये था आपका अगर डाइवर्जेंस स्क्विंट या बाहर की तरफ से आपका आंख जा रहा है उसके लिए ये एक्सरसाइज था। फिर नेक्स्ट मैं वीडियो एक बनाऊंगा जिनका नज़दीक की तरफ से आ रहा है या कन्वर्जेंस स्क्विंट है, उनके लिए भी एक एक्सरसाइज बताऊंगा, तो वो नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखने में मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो please like comment and share कीजिए, अगर नहीं है तो सब्सक्राइब करा दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इससे बहुत सारे जो आंखों का जो एक्सरसाइज के बारे में मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ उसके जो नोटिफिकेशन है ये आपको मिलते ही रहेगा। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार, जय जगन्नाथ।